Hello friends, welcome back to my channel. मैं लेकर आई हूँ दिवाली स्पेशल आटे से बनी हुई बहुत ही खस्ता और बहुत ही क्रिस्पी shakrpare, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत ही लाजवाब लगता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे लिया है एक मिक्सर जार, उसमें ले रहे हैं दो से तीन चम्मच हमने यहाँ पे लिया है सूजी और इसके साथ ही हमने लिया है हाफ कप चीनी। हमें यहाँ सूजी और चीनी का पाउडर बनाना है, तो इसे ले लिए। अब इसका ढक्कन बंद करते हैं और इसे मिक्सर में ले जाकर एक बार चलाकर इसे फाइन पाउडर बना लेते हैं। तो लीजिए, चीनी और सूजी हमारा अच्छी तरह से पीस चुका है। आप चाहें तो सूजी को बिना पाउडर बनाए भी डाल सकते हैं, पर पाउडर बनाकर डालने से ये काफ़ी खस्ता और क्रिस्पी बनता है। तो चलिए इसे रखते हैं साइड में और एक बड़ा बर्तन लेते हैं, इसमें लेते हैं आटा। तो हमने यहाँ पे आटा लिया है दो कप। आप किसी भी कटोरी या ग्लास किसी से भी नाप कर ले सकते हैं। तो हमने यहाँ पे दो कप आटा लिया है, साथ ही इसमें डाला है थोड़ी सी नमक और इसके साथ ही हमने जो चीनी को पीस के रखा है सारे चीनी को ले लेते हैं और चीनी और आटा को अच्छी तरह से मिक्स करते हैं। तो आटा और चीनी अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब इसमें डालते हैं वन बाई फोर कप घी। चम्मच से अगर आप नापेंगे तो चार से पाँच चम्मच ये घी होगा। आप इसकी जगह रिफाइन ऑयल भी डाल सकते हैं, पर घी से ये बहुत ही ज़्यादा खस्ता, क्रिस्पी और स्वादिष्ट बनता है। घी डालेंगे तो ये बहुत ही अच्छा होगा। तो इसे भी हमने अच्छे से मिक्स कर लिया और इसे जब मुट्ठी बांध कर देखेंगे तो ये अच्छी तरह से मुट्ठी बन गया है। इसका मतलब हमारा ये मोयम बहुत ही अच्छा हुआ है। तो अब डालते हैं इसमें थोड़ा पानी और पानी हमें यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा ही डालना है। हमने यहाँ पे एक कप पानी लिया है और थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डालना है और इसे अच्छे से गूँथते जाना है। हमें यहाँ पे इसका मीडियम सख्त डो तैयार करना है, ना ही नर्म और ना ही ज़्यादा सख्त, क्योंकि इसमें सूजी है तो इसलिए थोड़ा पानी सोखता है। तो उसी हिसाब से इसे नरम मुलायम करें जिससे कि ये बाद में और सख्त ना हो जाए। तो आटा गूँथ चुका है, अब इसे ढककर 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। तो 10 मिनट हो चुके हैं, आटा बहुत ही अच्छे से नरम हो चुका है और इसे एक बार फिर से अपने हाथों से अच्छे से मसल देते हैं और इसे अच्छे से मसलने के बाद इसे प्लेटफॉर्म पे ले लेते हैं और अपने दोनों हाथों से मसलते हुए इसे थोड़ा लंबा कर लेते हैं और एक चाकू से इसके हमने तीन टुकड़े किए हैं और तीनों का बड़ी-बड़ी लोइयां बनाकर तैयार कर लेना और बाकी लोइयों को हमें क्या करना है, उसे ढककर रख देना है जैसे कि वो सूखे नहीं। तो एक लोई को अच्छी तरह से गोल करके उसे बेलन में थोड़ा तेल या घी लगाकर इसे अच्छे से बेल लें। इसे ना ही पतला करना है और ना ही ज़्यादा मोटा। तो देखिए मैं इसकी थिकनेस दिखा रही हूँ, ना ही मोटा ना ही पतला, बहुत ही अच्छा, बस इतना ही पतला काफ़ी है। बस इसे चाकू या पिज़्ज़ा कटर से चारों तरफ से पहले इसे अच्छे से बराबर कर लेते हैं, क्योंकि मैं इसे स्क्वायर शेप दे रही हूँ इसलिए साइड का उसे कट करके हटा देते हैं। और इसे चाकू या पिज़्ज़ा कटर से लंबे लंबे पतले पतले मैं इसे कट कर ले रही हूँ। आप इसे अपने मनपसंद किसी भी शेप में कट कर सकते हैं, जैसे भी शेप में कट करें खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए हमने इसे कट कर लिया।
अब इसे उठाकर एक थाली में रख देते हैं और बाकी बचे को भी हमें सबसे पहले कट कर कर तैयार करना है shakrpare, फिर इसे फ्राई करना है। सारे कट हो जाएंगे तो फ्राई करना आसान रहेगा। तो लीजिए हमने सारे कट कर लिए। देखिए इसकी थिकनेस बहुत ही अच्छी हुई है, ना ही ज़्यादा मोटा ना ही ज़्यादा पतला। तो चलिए तेल भी हमने गर्म होने के लिए बिठा दिया है। तेल हमें हल्का मीडियम गर्म रखना है। तो एक छोटा सा टुकड़ा हमने डालकर चेक कर लिया, बिल्कुल ऐसा ही तेल चाहिए। तो बस छन्नी में पूरी तरह से डालें shakrpare को और तेल में डाल दें। ऐसे करने से क्या होता है कि आपको छींटा भी नहीं पड़ेगा। बस इसे डाल दें और इसे एक दो मिनट के लिए यूं ही छोड़ दें, इसे खुद से पकने दें। फिर बाद में इसे चम्मच से थोड़ा सा चलाते हुए हिलाते हुए उलट पुलट कर दे, जिससे कि ये चारों तरफ से अच्छी तरह से सिक जाए। तो देखिए कितने अच्छे से ये फूल कर ऊपर आ गया है। बस इसे अच्छी तरह से मिक्स करते हैं और गोल्डन ब्राउन होने तक इसे सिकते हैं। तो बीच बीच में इसी तरह हमें चलाते रहना है, इसे उलट पुलट करते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक इसे सेकना है। तो लीजिए shakrpare का कलर बहुत ही अच्छा हो गया है, हमारा शक्करपारा बनकर तैयार हो गया है। बस इसे छान कर निकाल लेते हैं। बहुत ही अच्छा कलर आया है, क्योंकि ये ठंडा होने के बाद और डार्क हो जाता है, इसलिए इसे ज़्यादा डार्क ना करें इसे। बस छन चुका है और इसे निकाल कर बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो देखिए कितना क्रिस्पी और खस्ता बना है। तो चलिए बाकी बचे को भी हमें इसी तरह तल लेना है। अगर तेल आपका ज़्यादा गर्म हो गया है तो सिर्फ कुछ देर के लिए ऑफ़ कर दें, फिर थोड़ा सा मीडियम ठंडा कर लेते हैं, फिर सारे को डालकर अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेते हैं। तो लीजिए तैयार हो गया हमारा गर्मा गर्म खस्ता क्रिस्पी shakrpare. तो इस फेस्टिवल इसे ज़रूर ट्राई करना, ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और फेस्टिवल में नमकीन और मीठा खाने का तो मन करता ही है। लीजिए मैं एक तोड़ कर दिखाती हूँ कितना क्रिस्पी और कितना खस्ता बना है। तो आप भी इसे बनाएं और हमें बताएं आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ इसे लाइक करना और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो फ्रेंड्स फिर से मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और पूरी रेसिपी देखने के लिए thank you.